हेलो एवरीवान कैसे हो आई होप कि आप लोग सब अच्छी होंगे सो फिलाल दोस्तों आज का यी वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है उन के इंडेट के लिए जो SSCJD कॉंस्टेवल नहीं भरती 222 की वेट कर रहे हो जो की आपका फॉर्म अप्लाइड एट है 10 दिसंबर 2022 तो इस फॉर्म को भरने से पहले कुछ important बाते हैं जो की आपको जाना जरूरी है और उस पे आपको काम करना जरूरी है ठीक है वरना ऐसा नहीं हो की आप लोग फॉर्म भरोगे बात में जाके आपको पस्ताना पड़े ठीक है तो कुछ important points है जो की आपको आगे वीडियो में discuss करेंगे और वो सभी important points आपके लिए ही important है अगर आपका dream है की constable ZD में जाना है तो ठीक है तो बने जाना गाइस मेरे वीडियो के साथ और अगर आपने अभी तक चैन को subscribe नहीं किया है तो चैन को subscribe कर लो अगर एससे जीडिस related information authentic चाहते हो तो ठीक है तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो को सुरू करते हैं तो फ्रेंड्स यहां पर सबसे पहला important बात आपका आता है कि physical measurement और physical measurement में भी वह भी सबसे पहला important आता है आपका height ठीक है क्योंकि height में maximum candidate जो है वो physical के दारान बाहर हो जाते हैं ठीक है लगभग 50% के आसपास जो बच्चे जिसका height नहीं है वो एकदम reject हो जाते हैं और उनका सारा मेहनत जो भी आप exam में marks लाते हो मतलब अपने cut-up को पार करते हो और at the end कि आपको physical यानि कि running से पहले ही आपके height measurement होते हैं और उसमें ही बाहर हो जाते हैं तो सबसे पहला point है कि form भरने से पहले आपका physical measurement जो है वो एकदम accurate होना चाहिए तो देखो जनरल जो candidate है जनरल है OBC है और SC candidate वाले जितने मेल candidate है उन सभी के लिए 170 cm height होनी ही चाहिए ठीक है अगर आपका नहीं है तो form भरने से कोई फायदा नहीं है आप physical में जाके reject हो जाओगे ठीक है वहीं पर हम female candidate की बात करेंगे तो जो जनरल candidate है OBC और SC candidate है उन सभी female candidate के लिए है आपका 157 cm height अगर इससे कम है तो आप form नहीं भरो तो बेटर है क्योंकि आगे आने आगे जाके जो है आपको physical में वो reject कर देगा ठीक है तो यहाँ पर जो आपको physical measurement दीख रहा है यह person यह आपका जनरल candidate OBC और SC candidate के लिए है ठीक है और relaxation की बात करें तो यहाँ पर all candidate belongs to ST यहाँ की schedule tribe जो भी ST category में आते है चाहे वो male हो चाहे वो female हो तो उन सभी के लिए थोड़ा सा relaxation है तो male में अगर हम बात करेंगे तो 162.5 female में बात करेंगे तो 150.0 ठीक है तो यह आपका ST candidate हो गया और बाकी आपका उपर में बाकी जो general candidate हो गया इन से और कर लिना आपका की physical इतना मतलब की जो measurement है आपका height इतना होना ही चाहिए ठीक है otherwise form बढ़ने से कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो इस बात कभी से सुपसे लियान रखना ठीक है आगे चलते हैं तो आगे आपका आता है कास्ट और residence certificate ठीक है तो यह सबसे important है और आपको पता है कि नई भरती जो है आपका December में आने वाला है तो उससे पहले जो है अभी आपके पास बहुत अच्छा कासा समय है जो कि आपका कास्ट और residence certificate बनवा लेना ठीक है 2021 वाले candidate से थोड़ा सीखने को मिलेगा आप लोगों को क्योंकि देखो अभी वो लोग के माइन में क्या है कि crucial date का लेकर पंगा चल रहा है कि crucial date से पहले का अगर नहीं होगा तो क्या होगा ऐसे certificate तो accept हो गा ही लेकिन आप जो भी candidate 222 वाले भरती को attend करोगे या फिर डालोगे तो आप लोग पहले से secure हो जाओ ताकि बाद में आपको को attention ना हो crucial date का जहमिला ना र बन वालो तो बेटर रहेगा क्योंकि एक साल का validity रहता है जिनका OBC नहीं है वो भी OBC बन वालो लेकिन OBC Central certificate होना चाहिए ठीक है जो SST का format होता है या फिर Central certificate होता है वो होना जरूरी है क्योंकि यह आपका भरती Central का है तो इसमें Central certificate खोजता है ठीक है महीं पर हम बात करेंग जरूरी है तो यह जरूर से बनवा लेना अभी आपके पास समय अच्छा खासा है बनवा लो ने तो बाद में बनवा गए तो थोड़ा सा टेंसन वेगरा में रहोगे इससे बेटर है कि आप पहले यह बनवा लेना ठीक है अब हम बात करते ही जो में इंपॉर्टेंट है आ आपका यह प्रिफरेंस और फॉर्स को लेकर क्योंकि मेरे बहुत सारे वीडियो में जो है कमेंट आप लोग के आये थे दोहरे किस वाले में भी कि मुझे प्रिफरेंस चेंज करना है क्या चेंज होगा या फिड नहीं होगा तो मेक्स और गाइस जो भी एससे डी नहीं भर है ठीक है तो यह सारे पोस्ट यहां पर होंगे 2221 वाले भरती में CRPF नहीं था लेकिन इस वार CRPF आपके रहेंगे तो जितने भी केंड़ेट 2222 वाली भरती के लिए है तो आप अपना जो आपका क्या बोलतो उसको जिसमें आपको इंट्रेस्ट है चाहे आपका CSF हो CRPF ह या फिर BSF हो जो भी होई इन सारे पोस्ट में तो उनको पहले PREFERENCES में रखना ठीक है बाद में यह नहीं कि बाद में वो CHANGE हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं होता है तो जिसमें आपको जाना है उसको पहले रखना है ठीक है और ये बाद में कहीं भी CHANGE नहीं होगा और आ लेखिन आपको जाना रहता है किसी और में और आपको पोस्ट मिल जाता कोई और तो यहां पर बच्चे भी जो है वो डिमोटिवेट हो गए या फिर नहीं जाना चाते तो वह बात बागी जो है फाइनल सेलेक्शन के बाद भी वह मतलब छोड़ देते हैं तो ऐसा आप लोग के बारे में भी आपको मैं बता दिया कि पहले उसी को रखना है जिसमें आपको जाना है ठीक है और इससे आपको कई सारे फाइदे होंगे जो कि आपका मेरिट लिस्ट में बनने को जब बनेगा मेरिट लिस्ट तो उसमें ज्यादा फाइदा होता है ठीक है तो यह सारी बा और आप लोग का क्या राई वीचार है आप नेक्ट वीडियो किसी चीज पर चालते हो आप इसके लिए भी कमेंट बोक्स में कमेंट कर दिना ताकि मैं आपके कमेंट के नुझार नेक्ट वीडियो डाल सकूँ तो बस यह सब बाते थी ओके दोस्तो तो फिर मिलते हैं नेक्ट किसी वीडियो के साथ तब तक दोस्तो जय हिंद वंदे मातरम